हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हो आप लोग? I hope सारे के सारे अच्छे होंगे। हाँ हाँ मुझे पता है मैं बहुत दिनों बाद आई हूँ आपसे मिलने। वैसे मैं शॉर्ट्स के ज़रिए आपसे मिलती रहती हूँ, बस लॉन्ग वीडियोस नहीं बनाती हूँ मैं बस। तो मैं आज आपको अपना आई makeup करके दिखाने वाली हूँ, वो भी मेहंदी eye makeup, ठीक है? वेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं बनाऊँगी, सिर्फ आई makeup करके दिखाऊँगी आपको। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर देना, कमेंट कर देना, सब्सक्राइब तो पहले कर लेना, ठीक है? तो चलते हैं मेकअप की तरफ। पहले मैंने आई को क्लीन किया है, उसके बाद सेकंड प्रोसेस मैंने अपना प्राइमर लगाया। प्राइमर मेरा मार्स का है तो मुझे अच्छा लगता है, मतलब अच्छा है, जेल बेस है ना तो अच्छा है ये। प्राइमर लगाने के बाद दो सेकंड के लिए, तीन सेकंड, मतलब पाँच सेकंड में वो सूख जाता है, पाँच से छः सेकंड। ज़्यादा लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं होती हमारी आइज़ को, तो हम अपने हिसाब से लगाएंगे। उसके बाद हम लगाते हैं सबसे जो लाइट कलर का कंसीलर होता है ना, उसको हमारी पैलेट में जो सबसे लाइट कलर होता है ना, उस कंसीलर को अप्लाई करेंगे। अगर मेरा जैसा कलर है तो मतलब लाइट ही करेंगे कलर अप्लाई, क्योंकि ना हमें जो आई का मेकअप होता है ना वो दिखाना होता है, हाईलाइट करना होता है कि अच्छे से दिखेगा तो पता चलता है कि हाँ मेकअप किया हुआ है आई पे। क्योंकि छोटी आईज होती हैं, छोटी आईज पे तो खास करके ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ना उसके बाद मैंने फिर लूज पाउडर से ना उसको लॉक कर दिया है और फिर मैंने ब्राउन कलर से क्रीज लाइन बनाना स्टार्ट किया अपनी आईज पे। क्रीज लाइन आपको पता ही होंगे, जो मेकअप में इंटरेस्टेड है ना तो उनको पता होगी क्रीज लाइन किसको कहते हैं आईज की, है ना। जो हमारी आईज के बीच में जो हमारा मतलब एक गैप बन जाता है ना, सी वाला सेक्शन सा निकल आता है ना, उसको ही क्रीज लाइन कहते हैं हम। तो क्रीज लाइन हमें ब्राउन कलर से लगा बनानी है। और यहाँ पे मैंने एक गलती कर दी है, जिसको पता होगा वो पकड़ लेगा तुरंत ही, और नहीं पता होगा तो वो नहीं पकड़ पाएगा। तो मैं जानना चाहती हूँ कि मेरी जो फ्रेंड है उनको कितना मेकअप के बारे में पता है और वो कितना जानते हैं, है ना। तो फिर मैं आपको आगे अच्छी अच्छी बातें बताऊंगी ना मेकअप के बारे में, आपके डाउट क्लियर करूंगी, अदरवाइज जो भी है हम क्लियर करेंगे कि आ, मैं भी एक इस लाइन में निक नई हूँ, मुझे कुछ खास नहीं आता, तो बस जितना आता है तो ठीक ही है, अभी तो शुरुआत ही है। क्रीज लाइन मैंने दोनों लाइन पे बना ली है। आईज पे बनाने के बाद मैंने आउटर कॉर्नर पे अपना ब्लू कलर डिपॉजिट किया है। इसको हम ब्लेंड करेंगे। यहाँ पे याद रखना है आपको, जो भी कलर आई शेडो को उठाना होता है ना, वो पहले आप डिपॉजिट करेंगे आई पे, उसके बाद ब्लेंडिंग करेंगे, क्योंकि ऐसे ना कलर अच्छे से निखर के आता। आप सीधे ब्लेंडिंग ब्रश से उठाओगे कलर को और फिर ब्लेंडिंग करने लग जाओ तो इतने इन्हेंस होके नहीं आता वो कलर। तो पहले हम कलर को डिपॉजिट करेंगे, उसके बाद ब्लेंडिंग करेंगे। और ब्लेंडिंग महत्वपूर्ण जो काम होता है ना, वो ब्लेंडिंग का होता है। अगर ब्लेंडिंग आपने ज़बरदस्त की है तो आई मेकअप आपका बहुत ही अच्छा जाएगा, बहुत ही ज़्यादा। और उसके बाद मैंने बीच में जो कलर लगाया है वो है ना, मैंने ग्रीन लगाया, क्योंकि मेहंदी लुक है तो ग्रीन तो जाएगा ही है। <laughs> सीधी सी बात है। और ग्रीन जाने के बाद जो मैंने इनर कॉर्नर पे कलर उठाया वो येलो कलर, क्योंकि हमेशा इनर कॉर्नर का याद रखना कि हमें लाइट कलर उठाना होता है। आउट कॉर्नर में है ना वो डार्क कलर उठाना होता है कि हमें आई का मेकअप दिखाना होता है ना, इसलिए। अगर हम इनर कॉर्नर में है ना डार्क कलर अप्लाई कर देंगे और आउटर कॉर्नर में ना लाइट कलर, तो आंख मेरी हमारी ना बहुत छोटी छोटी नजर आएगी, इसलिए हम ऐसा करते हैं, इनर कॉर्नर पे लाइट और आउटर कॉर्नर पे डार्क। उसके बाद मेरा स्विस ब्यूटी का जो है ना जेल लाइनर है, तो मैंने इसको लगाया है, फिर मस्कारा लगाया है, उसके बाद काजल लगाया है, उसके बाद इस makeup eye makeup को मैंने डन किया है। आप बताओ मेरा।
मेरा आई मेकअप बताओ फिर कैसा लगा है। कुछ पिक्चर्स मैं आपको दिखा दे रही हूँ क्योंकि मैं वीडियो नहीं बना पाई थी उसके बाद, तो पिक्चर्स देख के बताओ मेरी आई मेकअप है ना कैसी लग रही है। तो मैंने ब्लेंडिंग वगैरह अच्छी की है कि नहीं की है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा दें। बाय।